दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप लोगों को swift Dzire 2016 मॉडल के जो है उसके कुछ features के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो को अंत तक जो है ज़रूर देखिएगा। आइए दिखाते हैं हम अपने swift Dzire 2016 मॉडल के कुछ basic features के बारे में, जो नॉर्मली हर किसी को पता होना चाहिए। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि अभी जो हर car के जो कीज़ आते हैं वो इसी टाइप के आते हैं। एक में लॉक्ड सिस्टम होता है, एक में अनलॉक सिस्टम और एक में जो है बैक की जो डिक्की होती है उसे ओपन करने के लिए। और दोस्तों इस swift Dzire 2016 वाले मॉडल में एक ये feature है, अगर आपके पास जो है की अगर साथ में है और आप यहाँ देख सकते हैं इस जगह जो है फिंगर सेंसर का दिया हुआ है, अगर आपके पास की साथ में है आप बस इसे क्लिक करेंगे तो ये जो है लॉक और इसी से जो है ओपन हो जाता है। अब दोस्तों हम आपको car के अंदर के कुछ स्पेशल features के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपको जनरली पता होना चाहिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अब मैं car के अंदर आ चुका हूँ, मैं की को यहाँ रख दिया। तो दोस्तों वन बाय वन हम जो है सारे features इसके बारे में बताएंगे। पहला feature हमारा ये है कि इस जो 2016 मॉडल का जो swift dzire है इसमें जो है की की ज़रूरत नहीं पड़ती है स्टार्ट करने के लिए। यहाँ पर बस एक सिंगल स्विच दिया है, इसी से इंजन जो है स्टार्ट होता है, इसी से जो है car जो है बंद भी हो जाता है। आपको प्रूफ के साथ मैं दिखा देता हूँ। मैं क्ल-, क्लच जो है देख सकते हैं दोस्तों, मैंने पूरा प्रेस कर रखा है। अब उसके बाद मैं अब इंजन को स्टार्ट कर रहा हूँ, बस वन क्लिक में जो है car स्टार्ट हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों स्टार्ट हो चुकी है। और आप देख सकते हैं इसी को मैं दोबारा क्लिक करने पर ये जो है दोबारा बंद हो गई, देख सकते हैं दोस्तों। तो इसमें जो है दोस्तों पहला feature तो ये है कि इसमें जो है की की अब ज़रूरत नहीं पड़ती है स्टार्ट करने के लिए। और दूसरा feature अब मैं ये लेफ़्ट राइट हैंड के डोर पे ही आ जाता हूँ। अब दोस्तों इसमें देख सकते हैं आप जो है ये मिरर जो है आप देख सक देख रहे हैं स्क्रीन पे दोनों बोथ साइड, वो जो है ये इसमें जो है ऑटोमेटिक सिस्टम जो है दिया हुआ है बंद करने के लिए। वैसे तो दोस्तों ज़्यादातर नए मॉडल्स के जो car आ रहे हैं उसमें दिया होता है, लेकिन पुराने मॉडल जो कारें हैं उसमें नहीं दिया था। इसमें जो है swift Dzire 2016 मॉडल जो है इसमें जो है दिया हुआ है। आपको मैं दिखाता हूँ। ये जो बटन दिया हुआ है यहाँ पर, ये जो है ये मिरर क्लोज़ करने के लिए है। मैं जब इसे प्रेस करूँगा तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये जो है क्लोज़ हो जाएगा। मैंने प्रेस कर दिया दोस्तों, देखिए ये मिरर जो है दोनों साइड का क्लोज़ हो रहा है। अब उसके बाद दोस्तों अगर मैं इसी पे दोबारा जब क्लिक करूँगा तो ये जो है वापस ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों ये वापस ओपन हो चुका है। अब उसके बाद दोस्तों ये जो मिरर है राइट हैंड साइड और लेफ़्ट हैंड साइड का जो मिरर है पीछे देखने बैक देखने के लिए, उसको जो है आप यहाँ से एडजस्ट भी कर सकते हैं। ये लेफ़्ट, लेफ़्ट के साइड रोटेट करने के बाद जो है लेफ़्ट साइड का जो मिरर है वो रोटेट होगा, एडजस्ट होगा, और राइट के तरफ जब एडजस्ट करने के लिए जो है राइट का, तो दोस्तों जैसे कि मैं राइट का जो है एडजस्ट करता हूँ तो इससे मैं राइट की तरफ अब आप देख सकते हैं ये जो है कैसे जो है ये मूव कर रहा है। तो दोस्तों और feature की बात करें तो दोस्तों अब यहाँ आप देख सकते हैं ये जो है विंडो विंडो का इसमें दिया हुआ है। आप इससे अगर क्लिक कर दें एक बार, उसके बाद आपका सिर्फ ये वाला जो ये वाला जो शीशा है सिर्फ यही ओपन होगा और कोई शीशा जो है आसपास का नहीं ओपन होगा। देखिए दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए क्लिक करने पे कोई शीशा नहीं ओपन हो रहा है और ये वाला शीशा जो है दोस्तों देख सकते हैं ये ओपन हो चुका है और ये जो है क्लोज़ हो रहा है। तो दोस्तों तो दोस्तों देख सकते हैं मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ लेकिन फिर भी इस शीशे पे जो है कोई असर नहीं हो रहा। और जब मैं इसे बंद कर दिया, अब इसके बाद जो है देखिए शीशा जो है नीचे हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये नीचे हो गया। तो दोस्तों और दूस अब हम अगले feature की बात करें तो ये है चाइल्ड लॉक का सिस्टम। जब जैसे कि बच्चे जो ज़्यादातर जो है गेट के किनारे बैठने के शौकीन होते हैं तो वो जो है छेड़छाड़ करते रहते हैं, तो उसके लिए जो है ये लॉक दिया हुआ है। आप इसे जब ये लगा देते हैं तो ये जो है चाइल्ड लॉक है दोस्तों, इसे चाइल्ड लॉक कहते हैं। इसको लगाने के बाद जो है डोर जो है वो पीछे आपके अलावा और कोई दूसरा डोर जो है नहीं खुलेगा। तो ये जो है सेफ्टी के लिए, सेफ्टी के हिसाब से दिया गया है, क्योंकि बच्चे जो है चलते हुए गाड़ी में डोर को खोल देते हैं कभी कभार, तो एक्सीडेंट होने का चांस होता है, तो इसीलिए जो है ये दिया होता है। तो दोस्तों अब मैं अगले feature की बात करूं तो अब मैं बात करने जा रहा हूँ स्टेयरिंग के बारे में। तो दोस्तों स्टेयरिंग जो है आप देख सकते हैं, स्टेयरिंग जो है इसमें swift dezire में इसमें एडजस्ट करने का है। आप यहाँ, यहाँ पर जो है देख सकते हैं, यहाँ पर ये दिया हुआ है। इसे जब हम नीचे की तरफ एडजस्ट करते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों ये स्टेयरिंग हमारा जो है एडजस्ट हो रहा है। अब आप जो है इसे अपने हाइट के हिसाब से जो है आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने ये एडजस्ट कर लिया, अब देख सकते हैं दोस्तों ये हिल रहा है नहीं। अब मैं अगले feature की बात करने जा रहा हूँ दोस्तों, तो आप यहाँ देख सकते हैं ये ब्लूटूथ और कॉल का सिस्टम इसमें दिया हुआ है। आप जब इसमें जो है ब्लूटूथ सिस्टम जो है जब इसमें कनेक्ट करते हैं या फिर कॉल का जो कनेक्ट करते हैं तो इसको जो है कट करने के लिए आपको इधर कहीं पे जाना नहीं पड़ेगा। ये आपको बस यहीं पे जो बटन दिया हुआ है ये आप इसी से जो है इसको कट कर सकते हैं। और ब्लूटूथ अगर कनेक्ट है तो आप इसी से जो है ब्लूटूथ भी बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको अलग कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है, इधर पूरा सिस्टम में देखने की ज़रूरत नहीं है कि कहाँ से जो है बंद करें, कहाँ से ब्लूटूथ चालू करें, ये सब जो है आप बस आपके स्टेयरिंग में ही सब कुछ दिया हुआ है। और दोस्तों देख सकते हैं जो पुराने इसमें जो है ये 2016 मॉडल में आप देख सकते हैं इसमें ये एयर बैग जो है यहाँ पर दिया गया है, जो पुराने गाड़ियों में जो है नहीं हुआ करता था फोर व्हीलर्स में, आपके गाड़ी में जो है सभी में दिए जा रहे हैं, इसमें भी जो है दिया हुआ है। अब मैं अगले feature की बात करने जा रहा हूँ दोस्तों, तो और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जहाँ सीट के नीचे जो है यहाँ पर ये आपका दिया हुआ है यहाँ पेट्रोल का और पीछे का जो है ये ओपन करने के लिए, ये हमारा की में भी दिया हुआ था ओपन करने का और यहाँ पर भी दिया है। और ये जो है पेट्रोल ओपन करने के लिए ये दिया हुआ है। और दोस्तों अब हम बात करते हैं अगर सामने वाला जो ओपन जो होता है इंजन के लिए, तो वो जो है यहाँ पर यहाँ से स्टार्ट होता है। जब आप इसे जो है जब इधर खींचेंगे, जैसे कि मैंने दोस्तों ये खींच दिया, अब ये जो आगे का जो ढक्कन है, जो इंजन वाला जो शटर है वो जो है ओपन हो चुका है। और मैं अगला feature दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर स्टेयरिंग में जो दिया हुआ है ये मोड का ऑप्शन जो दिया है, यहाँ पर आपका म्यूज़िक सिस्टम में जो है ब्लूटूथ, एफएम और यूएसबी जो आपका लगा होता है, सीडी ये सब जो लगे होते हैं, उसको जो है आप यहीं पे जो है मोड के पे क्लिक करने के बाद जो है आप उसे चेंज कर सकते हैं और यहीं से वॉल्यूम अप और डाउन कर सकते हैं और यहाँ से चैनल जो है नेक्स्ट और बैक कर सकते हैं। तो दोस्तों नए swift ये जो 2016 का जो मॉडल था swift dzire, उसके जो है ये बहुत basic features हैं जो ज़्यादातर सभी दो लोगों को पता होना चाहिए। और ये जो फीचर्स है दोस्तों ये ज़्यादातर अब गाड़ियों में जो है आ रहे हैं, तो ये जो फीचर्स हैं आप सबको जानने चाहिए, ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा ही feature जो है अब सभी गाड़ियों में जो है अलाउड किए जा रहे हैं। और हर मॉडल के जो गाड़ी हैं ये सब अब उसमें जो है थोड़े एडवांस भी आ रहे हैं, लेकिन इसे भी जो है एडिट किया गया है। तो दोस्तों ये 2016 मॉडल का जो है ये सब मैंने basic features जो है मैंने आपको बता दिया है। ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ऐसे ही, ताकि हमारा वीडियो जो है जब मैं भी अपलोड को अपलोड करूँ कोई भी वीडियो तो उसका नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले आ जाए। तो दोस्तों अगला वीडियो मैं किस चीज़ पे बनाऊँ इस ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हमारा यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।